नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम डिस्कस करेंगे Law Of Gearing के बारे में। Law Of Gearing क्या होता है, या फिर इसको हम दूसरा नाम भी दे सकते हैं condition for constant velocity ratio of toothed wheels, वो क्या है, उसी को Law Of Gearing बोला जाता है। तो चलिए इसको समझते हैं। देखिए, जब भी दो गियर कॉन्टैक्ट में होते हैं तो मोशन का ट्रांसफ़र होता है। जैसे मान लीजिए ये इस तरह से क्लॉकवाइज घूम रहा है, जो हमारा ये व्हील है इस तरह से, तो इसकी हेल्प से ये जो है एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, यानी कि मोशन अनलाइक है क्योंकि एक्सटर्नली कनेक्टेड है, ये एक्सटर्नल लिंक में है। ये भी हमने डिस्कस किया था कि कितने तरह की लिंकिंग होती है, किस तरह से आप क्लासीफाई कर सकते हैं जो गियर्स होते हैं उनको। तो यहाँ पर देखिए ये क्लॉकवाइज और ये एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा क्योंकि एक्सटर्नली कनेक्ट है, और यहाँ पर कोई कॉन्टैक्ट पॉइंट बनता है हमारा। जैसे मान लीजिए यहाँ पर ये दो टीथ ले लें आप, ये वाला और ये वाला, तो यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट पॉइंट बनेगा इस तरह से। इस कॉन्टैक्ट पॉइंट को मान लीजिए कोई भी आप नाम दे दें, के पी क्यू एल एम एन, कुछ भी नाम दे दें, तो यहाँ पर एक कॉन्टैक्ट पॉइंट बनता है जिसकी हेल्प से जब ये कॉन्टैक्ट में आता है तो ये जो व्हील है इस इस व्हील को मोशन देता है। तो अब Law Of Gearing के अंदर है क्या, और या कहें कि जो वो फंडामेंटल कंडीशन है कि कांस्टेंट वेलोसिटी रेशियो जो है उसके लिए जो फंडामेंटल कंडीशन है वो है क्या। तो अगर हमें कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी चाहिए सभी पोजीशन के लिए व्हील्स की, यानी कि जैसे ये कॉन्टैक्ट हो रहा है हमारा इस पॉइंट पर, तो हमें अगर कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी चाहिए for all position of the wheels, एक पॉइंट हमें चाहिए, जरूर चाहिए, जो कि फिक्स्ड पॉइंट रहेगा और जिसको हम पिच पॉइंट बोलेंगे दोनों व्हील्स के लिए। अब पिच पॉइंट क्या होता है ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। उससे पहले पिच सर्कल की बात करते हैं। पिच सर्कल जहां पर दोनों गियर के मिलते हैं वहां पर पिच पॉइंट बनता है। पिच सर्कल क्या होता है, वो हमारा इमेजिनरी सर्कल होता है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। जो कॉमन नॉर्मल अगर हम लें, या फिर दूसरा ही इसकी डेफिनेशन है कि एक कॉमन नॉर्मल लें at the point of contact, जैसे हमने ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट देखा था, वहां से कॉमन नॉर्मल लें between a pair of teeth, जहां पर दोनों टीथ कॉन्टैक्ट में कर आ रहे हैं या कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, must always pass through the pitch point, यानी कि जो कॉमन नॉर्मल लेंगे वो हमेशा पिच पॉइंट से ही पास करेगा जहां पर गियर टीथ आपस में कॉन्टैक्ट में आ रहे होंगे या होंगे, ऐसा कह लीजिए। जैसे मान लीजिए ये इसका पिच सर्कल है और ये इसका पिच सर्कल है, दो गियर हमने लिए और ये हमने पिच सर्कल ले लिया। तो अब इसका पिच पॉइंट कहाँ पर है? पिच पॉइंट ये है, ये वाला पिच पॉइंट है, कॉन्टैक्ट पॉइंट हो गया, ये पिच पॉइंट हो गया। अगर हम इसका कॉमन नॉर्मल लें जहां पर ये दोनों टीथ कॉन्टैक्ट कर रहे हैं, तो कॉमन नॉर्मल हमारा ये होगा, ये वाला कॉमन नॉर्मल हमारा होगा।
अब ये जो कॉमन नॉर्मल है ये हमारा हमेशा पिच पॉइंट से पास करना चाहिए अगर हमें constant velocity, constant angular velocity अगर ऑब्टेन करनी है तो। इतना तो आप समझ गए होंगे कि एक डेफिनेशन जो है ये कहती है कि कॉमन नॉर्मल है पिच पॉइंट से पास करना चाहिए और एक हमारे पास ऐसा पॉइंट होना चाहिए कि जहां पर ये पॉइंट जो है फिक्स हो, जिसको हम पिच पॉइंट बोल रहे हैं दोनों व्हील्स के लिए या दोनों गियर्स जो है जहां पर ये कॉन्टेक्ट में आ रहे हैं, तो उनके लिए एक पॉइंट फिक्स होना चाहिए और उसी पॉइंट से हमारा कॉमन नॉर्मल जो है जहां से कॉन्टेक्ट में आ रहे होते हैं उनका कॉमन नॉर्मल पास करना चाहिए। इतना भी आप समझिए। चलिए अब इसकी डेरिवेशन को देखते हैं और इसको अच्छी तरह से समझते हैं। ये तो हमने सिर्फ डेफिनेशन देखी। अब हम क्या करते हैं, दो पोर्शन ले लेते हैं दोनों टीथ के, यानी कि जो ऊपर वाला व्हील था और जो नीचे वाला व्हील था, गियर व्हील था, तो हमने कुछ पोर्शन ले लिया, एक पोर्शन ले लिया और एक टीथ इसका और एक टीथ इसका, तो इस तरह से हमने ले लिया और इनके हमने सेंटर ले लिए। तो यहाँ पर हम सेंटर का नाम दे देते हैं कि ये जो है O1 centre है और ये हमारा O2 centre है। अब यहाँ पर हम एक जो है यहाँ से कॉन्टेक्ट में है, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं हम Q, Q नाम दे देते हैं, और यहाँ से कॉमन जो इनका नॉर्मल ले लेते हैं। यहाँ से कॉन्टेक्ट में है तो एक कॉमन नॉर्मल ले लिया हमने दोनों टीथ का, यहाँ से कॉन्टेक्ट में है और एक कॉमन नॉर्मल, ध्यान रखिएगा। अब इसको हम नाम दे देते हैं, मान लीजिए आप इसको नाम दे देते हैं M और N, आपने कॉमन नॉर्मल ले लिया। उसके बाद एक कॉमन टेंजेंट ले लें। कॉमन टेंजेंट कौन सा होगा, जो इनको इस तरह से छूता हुआ निकलेगा, तो ये हम ले लेते हैं कॉमन टेंजेंट। अब मान लेते हैं इसको हम T और T डैश बोल देते हैं। तो ये जो है हमने एक कॉमन टेंजेंट ले लिया। ध्यान दीजिएगा ये कॉन्टैक्ट पॉइंट पर कॉमन नॉर्मल है इस तरह से, और ये जो है कॉमन टेंजेंट है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से O1 से या कहें कि यहाँ से एक परपेंडिकुलर सेंटर पर गिरा लेते हैं, इसी तरह से O2 से भी एक परपेंडिकुलर इस कॉमन नॉर्मल पर गिरा लेते हैं। ये हो गया। तो ये यहाँ तक आप स्टेप समझ गए होंगे। उसके बाद देखिए ये जो Q पॉइंट है, अब ये जो है अपनी वेलोसिटी जो है इस तरफ दिखाएगा, यानी कि यहाँ पर हम इसको नाम दे देते हैं कि ये वन है और ये सेकंड है। जो फर्स्ट टीथ है, फर्स्ट जो व्हील है या उसका टीथ कहें, यहाँ पर जो ये कॉन्टैक्ट में पॉइंट Q है, तो ये किस तरफ जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि अगर इसकी एंगुलर वेलोसिटी इस तरफ ले लें, मान लीजिए इसकी एंगुलर वेलोसिटी हम ले लेते हैं ओमेगा वन, तो ये इस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा, यानी कि इस तरफ इसको फेंकने की कोशिश करेगा। तो इसको हम लिख देते हैं कि ये जो है V1 है, यानी कि जो पॉइंट Q है फर्स्ट व्हील का जो टीथ है उसके ऊपर अगर हम उसकी वेलोसिटी देखें तो वो इस तरफ होगी। जैसे कि मान लीजिए आप कोई एक थ्रेड लें और उससे एक पत्थर को बांध लें, अब इसको आप घुमाएं तो आपने चारों तरफ इसको घुमाया, अब किसी पॉइंट पर आप उसका वेलोसिटी देखना चाहते हैं कि किस डायरेक्शन में है, तो वो उसका टेंजेंट ले लेंगे, यानी कि इस डायरेक्शन में होगी, तो कहीं पर भी होगा उसका टेंजेंट ले लेंगे। इसी तरह से ये जो है हमने ये इस तरफ जा रहा है, तो यहाँ पर हमने देख लिया कि ये इस तरफ है, ये पॉइंट जो है इस तरफ है इसकी वेलोसिटी।
ये तो हमने फर्स्ट व्हील पे बात की, ध्यान दीजिएगा। अब सेकंड व्हील पर ही इसी क्यू पॉइंट की ही वेलोसिटी की बात करते हैं। तो सेकंड पे अगर हम देखेंगे ये इसको घुमा रहा है और ये घूम रहा है जो सेकंड है, तो क्यू जो है वो इस तरफ आ जाएगा, यानी कि थोड़ा सा इनमें डिफरेंस आपको मिलेगा। जो V1 है वो इस तरफ जाती मिलेगी। क्यू पॉइंट अगर फर्स्ट व्हील पर आप लेते हैं, इसी तरह से क्यू पॉइंट जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है सेकंड व्हील पर आप लेते हैं तो वो इस तरफ आपको आता हुआ दिखाई देगा, यानी कि उनकी वेलोसिटी जो है हमने इस तरफ ले ली। अब क्या करते हैं, जो सेंटर से सेंटर को मिला देते हैं, यानी कि O1 से O2 को मिला देते हैं, और ये जो कॉन्टैक्ट पॉइंट है O1 से सेंटर से इसको मिला देते हैं, इसी तरह से O2 को इस Q से मिला देते हैं। अब एक और पॉइंट हम ले लेते हैं, जो इस कॉमन नॉर्मल को ये सेंटर टू सेंटर हम गए हैं तो यहाँ पर इसने इसको काटा है, तो हम इस पॉइंट को मान लेते हैं कि ये पॉइंट P है। इतना आपके क्लियर हो गया होगा। अब देखिए हम एक एंगल लेंगे, जो देखिए ये कॉन्टैक्ट पॉइंट तक है, ये सेंटर से कॉन्टैक्ट पॉइंट तक क्यू है, और ये जो नॉर्मल हमने लिया है ये जो है ये 90 डिग्री जो हमने कॉमन नॉर्मल लिया था इससे यहाँ पर परपेंडिकुलर गिराया था, ये है हमारा 90 डिग्री का। अब ये एंगल जो हम मान लेते हैं कि ये जो एंगल है ये अल्फा मान लेते हैं। इसी तरह से यहाँ पर ये जो एंगल है, ये जो एंगल है इसको हम मान लेते हैं बीटा। ये हमने अल्फा एंगल मान लिया और यहाँ पर ये जो है हमने बीटा एंगल मान लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो V2 V1 है यहाँ से भी हम एक जो है नॉर्मल जो है यहाँ पर गिरा लेते हैं, जो कॉमन नॉर्मल है इसके ऊपर। अब यहाँ पर हमारी फिगर ये कंप्लीट हो जाती है, इसके सारे स्टेप्स आप समझ गए होंगे। अब देखिए हमें करना क्या है, हमें चाहिए वो कंडीशन जहां पर हमें कांस्टेंट वेलोसिटी रेशो मिले। इनके कांटेक्ट में जब ये दोनों कांटेक्ट में आ रहे हैं तो कांस्टेंट वेलोसिटी रेशो की कंडीशन हमें चाहिए। अब उसके लिए क्या होगा, अब हमने देखा ये जो पॉइंट Q है, V1 है उसकी वेलोसिटी अगर वो इसके ऊपर है वन व्हील के टीथ के ऊपर, और V2 है अगर वो सेकंड व्हील के टीथ पर है, तो अगर हम यहाँ पर इनके कंपोनेंट को देखें जो कि इसके अलोंग है, जो ये कॉमन नॉर्मल हमने लिया है इसके अलोंग है, तो वो हमारे क्या कंपोनेंट बनेंगे। तो उससे पहले हम यहाँ पर एंगल निकाल लेते हैं, यानी कि ये जो एंगल है ये कितना बनेगा और ये जो एंगल है ये कितना बनेगा। तो ये एंगल कितना बनेगा वो हम देख लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये 90 है और ये अल्फा है, तो चलिए इसको यहाँ पर ड्रा करके देखते हैं, इस तरह से, इस तरह से और इस तरह से हमने ड्रा कर लिया, और ये यानी कि पूरी ट्रायंगल हम ले लेते हैं ये। तो हमने क्या क्या ड्रा किया है यहाँ पर, ये O1 है और यहाँ पर ये हम M ले लेते हैं, मान लीजिए इसको हम अभी M ले लेते हैं, और ये जो है Q है, तो यानी कि O1 M Q, यहाँ पर आप M लिख लीजिए, इस M को यहाँ पर लिख लीजिए और इस N को यहाँ पर लिख लीजिए आसानी के लिए।
तो O1 M Q ये हमने ड्रा की ट्रायंगल, और यहाँ पर ये जो है ये हमारा 90 डिग्री है और ये जो एंगल है ये अल्फा है। तो ये एंगल हमारा कितना हो जाएगा, ये जो एंगल है ये 90 डिग्री माइनस अल्फा हो जाएगा। तो ये हमने तीनों एंगल फाइंड आउट कर लिए। उसके बाद हमें ये एंगल निकालना है, यानी कि इस लाइन को हम आगे की तरफ बढ़ा देते हैं, ये जो है, और यहाँ से एक लाइन इस तरह से ले लेते हैं। अब इन दोनों के बीच का हमें एंगल निकालना है, ये जो एंगल है, अब ये एंगल कितना होगा। अब देखिए यहाँ से यहाँ अगर हम देखें कि ये जो है हमारा कॉमन टेंजेंट है, ये जो T और T डैश है तो इसी पॉइंट पर है, और वो इस तरह से इसी पॉइंट पर है T और T डैश, ये T और T डैश, यानी कि ये पूरा जो एंगल है ये कितना है हमारा 90 डिग्री का है। अब देखिए ये 90 डिग्री माइनस अल्फा है, ये पूरा 90 डिग्री है। अब अगर हम 180 में से अगर हमें ये चाहिए, ये तो पूरा 90 डिग्री हो गया, ये चाहिए तो अगर हम 180 डिग्री में से 90 डिग्री को माइनस 90 डिग्री माइनस अल्फा को घटा देते हैं तो हमें क्या एंगल मिलता है, अल्फा एंगल मिलता है। यानी कि ये जो एंगल है ये अल्फा एंगल हमें मिलेगा, यानी कि ये जो छोटा एंगल है हमारा यहाँ पर अल्फा बनेगा। तो हम इस एंगल को लिख लेते हैं कि ये अल्फा एंगल बनेगा। अब ये जो एंगल है ये बड़े वाला एंगल है, अब ये किस तरह से बनेगा उसके लिए हमें ये देखना होगा O2 और जो हमारा ये N है, सॉरी ये जो N है यहाँ पर लिख लीजिए, ये N यहाँ था क्योंकि ये कॉमन नॉर्मल लिया था MN हमने इस तरह से। तो O2 जो N है, अब यहाँ पर ये 90 डिग्री है, ये हमने बीटा लिया है, और यहाँ पर ये जो Q है इसको भी हम ट्रायंगल को बना लेते हैं, यहाँ पर इस तरह से, ये इस तरह से है और ये इस तरह से है और ये इस तरह से है, इस तरह से है लगभग। और ये जो है हमारा 90 डिग्री है, ये हमारा जो एंगल है ये हमने बीटा लिया, ये कितना हो गया हमारा 90 डिग्री माइनस बीटा हो गया, यानी कि ये जो एंगल है ये वाला, ये वाला एंगल 90 डिग्री माइनस बीटा हो गया। अब, अब हमें निकालना है ये वाला एंगल, यानी कि ये। अब यहाँ पर भी जो है हमारे पास ये टी टी डैश है, यानी कि ये कॉमन टेंजेंट है, टी और टी डैश ये कॉमन टेंजेंट है। पूरा एंगल जो है, अगर हम पूरी एंगल की बात करें यहाँ से यहाँ तक, तो वो कितना है हमारे पास, ये है 90 डिग्री। और यहाँ पर ये जो लाइन निकल रही है जो V2 है, अब मान लेते हैं कि ये इस तरफ है, अभी मान लेते हैं कि इस तरफ है। अब अगर हमें ये एंगल निकालना हो, ये तो है हमारा MN जो कॉमन नॉर्मल है ये चीज, तो ये कितना एंगल हो जाएगा। अब ये देखिए ये 90 डिग्री माइनस बीटा है और ये जो है हमारा 90 डिग्री है। यहाँ पर हमें एक और चीज ध्यान देनी है, जैसे कि हमने ये देखा था कि जैसे हम किसी पत्थर को अगर घुमाते हैं तो वो किस पे जाता है, 90 डिग्री पे हमारा जाता है इस तरह से। तो यहाँ पर जो ये चीज़ है, यानी कि यहाँ से अगर यहाँ पर देखें और ये जो चीज़ है ये दोनों ही 90 डिग्री पर है। इसी तरह से अगर O1 के साथ हम इसको देखें ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है। O2 के साथ अगर हम इसको देखें तो ये भी 90 डिग्री का एंगल बनाएगा, यानी कि इसके साथ जो है अगर हम इसको देखें तो ये जो है हमारा 90 डिग्री का एंगल बनाना चाहिए। अब अब ये पूरा 90 डिग्री का एंगल हो, यानी कि ये जो चीज़ है अगर हम बात करें, ये जो चीज़ है अगर 90 डिग्री हमें बनानी हो तो ये तो 90 डिग्री माइनस बीटा है, तो यहाँ पर हमें ये जो एंगल है वो कितना होना चाहिए हमारा, ये बीटा होना चाहिए। इसके अंदर हमें प्लस बीटा करना पड़ेगा तभी तो 90 डिग्री बनेगा, यानी कि ये जो चीज़ है 90 डिग्री पर होगी, इसके परपेंडिकुलर होगी, तो ये चीज़ हमारी यहाँ पर आएगी और जिससे कि ये जो एंगल है हम फाइंड आउट कर पाएंगे कि ये बीटा एंगल है। तो इस तरह से अल्फा और बीटा एंगल हम दोनों फाइंड आउट कर लेंगे। इतना काम हमें करना है, बाकी बहुत आसान है। अब यहाँ पर देखिए, अगर हमें कांस्टेंट वेलोसिटी रेशो चाहिए तो जो ये कंपोनेंट है V1 और V2 के, जो हमारे इस नॉर्मल के अलोंग है, यानी कि mn के अलोंग है, वो हमारे इक्वल होने चाहिए, तभी तो हमें कांस्टेंट वेलोसिटी रेशो मिलेगा। अब इसके अलोंग जो हमारे कंपोनेंट होंगे, V1 का क्या होगा, अब यहाँ पे अल्फा है तो कोस अल्फा, V2 का क्या होगा, यहाँ पर एंगल बीटा है तो कोस बीटा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे जो V1 cos alpha है, V1 cos alpha equal to आप उसको कैसे लिख लेंगे, V2 cos beta उसको लिख लेंगे। अब यहाँ पर जो वेलोसिटी है उसका फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, ओमेगा इंटू आर, यही होता है ओमेगा इंटू आर। तो ये फॉर्मूला हम यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पर ओमेगा इंटू are, V1 की जगह हमारा क्या आ जाएगा, जो एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा वन है और जो रेडियस है, रेडियस यानी कि ओ वन इंटू जो यहाँ से यहाँ तक है क्यू तक, जो कॉन्टेक्ट पॉइंट है क्यू, ओमेगा वन इंटू जो ओ वन क्यू है, यानी कि ओमेगा इंटू आर हमने we one की जगह लिख लिया, ये आ गया हमारा कोस अल्फा, ये आ गया। और we to की जगह इसी तरह से हम क्या लिख लेंगे, ओमेगा टू इंटू आर यानी कि ओ टू इंटू क्यू, जो ओ टू क्यू है, तो यहाँ पर आ जाएगा omega two into O two Q, ये आ गया हमारा we to की जगह, और यहाँ पर ये क्या आ गया हमारा कोस बीटा। तो ये हमारा सारा क्लियर हो जाएगा, आपको इस तरह से लिखना है। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम कोस अल्फा की वैल्यू पुट करें और कोस बीटा की वैल्यू पुट करें तो वो हमारे पास क्या आएगी। अब कोस अल्फा, कोस अल्फा यानी कि यहाँ पर ये जो एंगल है ये अल्फा है। कोस अल्फा क्या होता है हमारा, आधार बटे कर्ण, यानी कि बेस बाय हिपोटेन्यूस। तो बेस क्या है यहाँ पर, बेस है हमारा, अगर यहाँ पर कोस अल्फा हम निकालेंगे तो बेस है ओ वन एम, यही है, यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल है। हाइपोटेन्यूस क्या है, ओ वन इंटू जो क्यू है। तो ये चीज जो है हम कोस अल्फा की जगह लिख देंगे, यानी कि कोस अल्फा की जगह आपने क्या लिख देना है, O one M divide by O one Q, cos alpha की जगह लिख दिया। और ये जो टर्म है omega one into O one Q, ये हमारी इसी तरह से आ जाएगी। इसी तरह से जो हमारा यहाँ पे ये है omega two into O two Q, ये है।
और यहाँ कोस बीटा की जगह यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, ये भी सेम इसी तरह से आ जाएगा O two N divide by O two Q. तो यहाँ पर आप कोस बीटा की जगह लिख देंगे O two N divide by O two Q. अब यहाँ पर देखिए ओ वन क्यू से ओ वन क्यू कैंसिल हो जाएगा, ओ टू क्यू से ओ टू क्यू कैंसिल हमारा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा क्या बचेगा, ओमेगा वन इंटू जो है ओ वन एम, यही बचा। और इस तरफ क्या बचेगा हमारा, omega two into O two N, O two N, ये हमारे पास आ गया। अगर आप यहाँ पर वेलोसिटी रेशियो ले लेते हैं, यानी कि ओमेगा टू को ओमेगा वन के नीचे ले जाते हैं, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, omega one divide by omega two, और यहाँ पर हमारा क्या आ जाएगा, ये ओ वन एम इस तरफ आ जाएगा, यानी कि O two N divide by O one M ये आ जाएगा। यानी कि ये जो है आपने रेशियो निकाली वेलोसिटी रेशियो के लिए, जो कि O two N by O one M आ गया, यानी कि O two N by O one M. अब यहाँ से एक और ट्रायंगल की बात करेंगे, ये जो पॉइंट हमने P लिया था, तो एक ट्रायंगल O one M P और दूसरी triangle O two N P similar triangle है। देखिए ओ वन एम पी, ये जो पॉइंट P है ये इस कॉमन नॉर्मल को कट आउट कर रहा है जब हम सेंटर O1 और O2 को मिला रहे हैं। तो ये हमारी सेम ट्रायंगल है, यानी कि सेम एक जैसी ट्रायंगल है O one M P और ओ टू एन पी। तो ट्रायंगल जो है हमारी ओ वन एम पी और जो ट्रायंगल है हमारी O two N P similar triangle है। तो सिमिलर ट्रायंगल के लिए हम क्या लिख सकते हैं, सिमिलर ट्रायंगल के लिए आप इस तरह से लिख सकते हैं, जो O to N है यानी कि O2 से N, उसके डिवाइड में आप क्या लिख सकते हैं, O1M लिख सकते हैं, क्योंकि सिमिलर ट्रायंगल है। इसी तरह से आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, O2P यानी कि O2 से P, इसी तरह से O1 से P divide में, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। सिमिलर ट्रायंगल के लिए ये आप फॉलो कर सकते हैं, ये जो हमारे लो हैं। तो अब यहाँ पर देखिए ये कंडीशन जो है, अब यहाँ पर O2N और O1M की जगह यही चीज जो है, इसकी जगह आप O2P divide by O1P लिख सकते हैं। तो ये सारा आपके क्लियर हो गया होगा। अब हम क्या कर सकते हैं, जो omega one divide by omega two है उसको हम जो O2N था हमारा डिवाइड में क्या था उसके O1M था, इक्वल टू इसको किसके लिख सकते हैं, O2P divide by O1P इसके बराबर लिख सकते हैं। यानी कि ये जो चीज हमारी आई है, यानी कि ये जो वेलोसिटी रेशो आया है, अगर हम इसको समझें ध्यान से तो O two N divide by O one M आया है, O two P divide by O one P आया है। यहाँ पर देखें O two N divide by O one M आया है, यानी कि ये जो है हमारा कॉमन नॉर्मल से यहाँ पर ये परपेंडिकुलर गिरे थे हमारे, तो उनका रेशो आया है। या फिर ये जो पॉइंट P है जो हमने जब सेंटर्स को मिलाया और इस कॉमन नॉर्मल को इसने कट आउट किया तो इसके रेशो के बराबर आया है, लेकिन इनवर्सली प्रोपोर्शनल आया है। जैसे ओमेगा वन है, ओमेगा वन इसकी एंगुलर वेलोसिटी है, लेकिन अगर O1M देखें हम, जो O1M है तो वो जो है यहाँ नीचे है, यानी कि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है ओमेगा वन O1M और ओमेगा टू O2N, यानी कि ये जो दोनों एंगुलर वेलोसिटी हैं एक तरह से इनवर्सली प्रोपोर्शनल आई हैं इन चीजों के, या फिर जो O2P और O1P देखें इसके भी जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल आई हैं। तो इस तरह से जो हमने पहले बात की थी, जो हमने बात की थी कि जो हमारा Law Of Gearing है और जो फंडामेंटल कंडीशन है उसके लिए हमें ऑब्टेन कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी के लिए सभी पोजीशन के लिए व्हील की एक पॉइंट चाहिए, मस्ट बी फिक्स्ड पॉइंट, उसको पिच पॉइंट कहना है जो ये है। और इनमें से जो कॉमन नॉर्मल गुजरेगा, जो हमने कॉमन नॉर्मल लिया था at the point of contact पे जो पेयर ऑफ टीथ था, तो हमेशा वो इसके बीच से पास करेगा। यानी कि यहाँ पर हमने पॉइंट क्या लिया था, यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट पॉइंट था क्यू लिया था। और इसी तरह से हमने वो जो डेरिवेशन है पूरी निकाल कर यहाँ पर देखी है कि omega one by omega two equal to O two N by O one M equal to O two P by O one P के आया है। और यही जो है सेटिस्फाई करेगी कंडीशन, ये फंडामेंटल कंडीशन है वो सेटिस्फाई करनी चाहिए जब आप प्रोफाइल को डिजाइन करते हैं किसी भी गियर के टीथ के, और इसी को हम Law Of Gearing बोलते हैं। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।